चैंपियंस ट्रॉफी में Team India Pakistan जाएगी या नहीं जाएगी, इसके बारे में हम सभी को साल के अंत में पता चल जाएगा, अगले कुछ महीनों में पता चल जाएगा। लेकिन Muhammad Rizwan ने बोल दिया है कि अगर Team India आती है हमारे देश, मेरे नहीं रिजवान वाले देश में, तो बहुत जम के स्वागत करने वाले हैं, मेहमान नवाजी जबरदस्त तरीके से करने वाले हैं, ऐसा Muhammad Rizwan ने कहा है। क्योंकि Muhammad Rizwan ने यह भी बोला कि जब हम लोग गए थे आई इसमें 2023 के वर्ल्ड कप में इंडिया, तो हम लोगों ने पाकिस्तानियों की, पाकिस्तान टीम की गर्मजोशी से स्वागत किया था, ढोल नगाड़े बजवाए थे, आपने भी देखा होगा, और काफ़ी ज़्यादा इज्जत भी दी, रिस्पेक्ट किया और मेहमान नवाजी हम लोगों ने दी। तो ऐसे में Muhammad Rizwan ने भी बोला कि उन लोगों ने भी हमारा अच्छे तरीके से welcome किया था, हम लोग और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से welcome करेंगे Team India के आने पर। आ, मैंने इसलिए बोला कि चैंपियंस ट्रॉफी में Team India जाएगी या नहीं जाएगी, इसका अंदाज़ा हम सभी में किसी को भी नहीं है। आ, वहाँ पे इस समय रेनोवेशन का काम चल रहा है, आ, सारे स्टेडियम्स को ठीक किए जा रहे हैं, सुनने में तो यही आया है, और कहा यह जा रहा है कि 31 दिसंबर तक जो है स्टेडियम बनकर पूरी तरह से तैयार हो जाएगा चैंपियंस ट्रॉफी के लिए। और चैंपियंस ट्रॉफी I think फरवरी में होना है, अगर मैं गलत नहीं हूँ तो फरवरी में चैंपियंस ट्रॉफी होना है। तब तक में एक दो महीने का टाइम भी इनके पास रह जाएगा, एक महीने का टाइम पाकिस्तान को मिल जाएगा, और इस बीच में कोई सीरीज या मैच करवा के एक टेस्ट किया जा सकता है कि चलो यार स्टेडियम में अब सब कुछ ठीक है कि नहीं। बहरहाल चैंपियंस ट्रॉफी को लेकर जो है दोनों तरफ की मीडिया आए दिन एक दूसरे के बारे में भला बुरा बोलते रहते हैं। उधर पाकिस्तान वाले बोलते हैं कि आना पड़ेगा, नहीं आओगे तो फिर श्रीलंका वाले खेलेंगे। Team India की तरफ से जो मीडिया है, हमारी तरफ से हमारी मीडिया कहती है कि नहीं जाएंगे। अब जो भी हो, सुनने में तो ये भी आ रहा है कि भाई हाइब्रिड मॉडल हो सकता है, पता नहीं यार क्या क्या होगा नहीं होगा। साला एक तो दिमाग का दही हो जाता है, इतनी खबरें आती है, एक मीडिया हाउस बोलता है, एक न्यूज़ चैनल बोलता है कि सारा का सारा चैंपियंस ट्रॉफी साउथ अफ्रीका में हो जाएगा, एक बोल रहा है श्रीलंका में हो जाएगा, एक बोल रहा है दुबई में हो जाएगा, उधर पाकिस्तान वाले बोल रहे हैं होगा हमारे ही यहाँ होगा, जो उखाड़ना उखाड़ लो। तो यार आपस में इतना ज़्यादा झगड़ते रहते, किन की बातों पे यकीन यकीन करूं, किसकी बातें सच है नहीं है झूठ है पता नहीं, लेकिन वो एक खिचड़ी बन चुका है। होपफुली जो भी है, जाना है नहीं जाना है, बहुत जल्दी भारतीय गवर्नमेंट, हमारी सरकार जो है इस बात का ऐलान भी कर दे, ऑफिशियली चीज़ें निकल के सामने आ जाए, ज़्यादा बेहतर है, वरना वही खिचड़ी बना हुआ रहता है, पब्लिक बोल रही है जाएंगे नहीं जाएंगे ऐसा वैसा। But Mohammad Rizwan as a captain के तौर पे उन्होंने बोला है कि अगर Team India Pakistan champions trophy खेलने के लिए आती है तो हम लोग जो है जोर शोर से welcome करेंगे इंडियन टीम का, और uh, हम लोग मेहमान नवाजी के लिए भी जाने जाते हैं, ऐसा पाकिस्तान के कप्तान Muhammad Rizwan का कहना है। तो होपफुली देखिए कुछ पॉजिटिव रिजल्ट्स निकल कर सामने आए और champions trophy hopefully Team India जीते। धन्यवाद।